हेलो फ्रेंड्स, मैं Jashmin Ara स्वागत करती हूँ एक बार फिर से आपके अपने ही YouTube channel Fitandfine पर। फ्रेंड्स, आज हम इस वीडियो में जानेंगे कि Pregnancy के दौरान प्रेग्नेंट महिला को कौन-कौन से फल खाना चाहिए, कौन-कौन से फल खाने से Pregnancy में प्रेग्नेंट महिला को क्या-क्या फ़ायदे होते हैं। तो फ्रेंड्स, आप हमारे इस वीडियो में शुरू से लास्ट तक बने हुए रहिएगा, क्योंकि फ्रेंड्स प्रेग्नेंट महिला को ये जानना बहुत ही ज़रूरी होता है कि Pregnancy में क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए। क्योंकि फ्रेंड्स Pregnancy में प्रेग्नेंट महिला जो भी खाती पीती है उसका पूरा पूरा असर उसके गर्भ में पड़ रहे बेबी पर होता है। इसलिए Pregnancy के दौरान प्रेग्नेंट महिला अपने खान पान को लेकर काफ़ी ज़्यादा चिंतित भी रहती है और काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज भी रहती है कि क्या खाए क्या नहीं। क्योंकि Pregnancy में कुछ भी खाने पीने से पहले एक बार अपने शिशु के बारे में ज़रूर सोचना चाहिए, क्योंकि हम जो भी खाते हैं उसका असर डायरेक्ट हमारे गर्भ में पल रहे बेबी पर होता है। क्योंकि फ्रेंड्स दुनिया की कोई भी माँ नहीं चाहेगी कि उसके गर्भ में पल रहा बेबी सुरक्षित ना हो। वो हमेशा से यही चाहेगी कि उसके गर्भ में पल रहा बेबी एकदम ही सेफ हो, सुरक्षित हो। और फ्रेंड्स इसीलिए Pregnancy में प्रेग्नेंट महिलाएं अपने खान पान को लेकर काफ़ी ज़्यादा सावधानियां बरतती है। तो फिर आइए फ्रेंड्स वीडियो में आगे बढ़ते हैं और जानते हैं कि Pregnancy में कौन-कौन सा फल खाना चाहिए। बट फ्रेंड्स एक बात और कहना चाहती हूँ मैं आपसे कि अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाक से सब्सक्राइब करके बेल आइकन का जो बटन है उसे दबा दीजिए, ताकि फ्रेंड्स आप हमारी कोई भी नई वीडियोस मिस ना करो। और फ्रेंड्स आप वीडियो को कहीं से भी बिल्कुल भी स्किप मत करना, वीडियो को शुरू से लास्ट तक बिना स्किप किए ज़रूर देखना। तो फिर आइए फ्रेंड्स टाइम को देखते हुए वीडियो को टाइम पे टाइम पास ना करते हुए स्टार्ट करते हैं। तो फिर आइए फ्रेंड्स अब सबसे पहले बात कर लेते हैं ग्रेप्स की, यानी अंगूर। फ्रेंड्स Pregnancy के दौरान अगर प्रेग्नेंट महिलाएं अंगूर खाती है तो इससे उनको काफ़ी ज़्यादा फ़ायदे होते हैं। फ्रेंड्स एक और बात कहना चाहती हूँ मैं आपसे जो कि शायद आपको नहीं पता। फ्रेंड्स ये तो हम सभी जानते हैं कि Pregnancy में फल खाना लाभदायक होता है, बट फ्रेंड्स क्या आप ये जानते हो कि Pregnancy में अगर आप अंगूर खाते हो तो इससे आपके घर में पल रहे बेबी का रंग गोरा होता है। जी हाँ फ्रेंड्स, अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता रही हूँ कि अगर आप Pregnancy में अंगूर खाते हो तो इससे आपके घर में पल रहा बेबी एकदम ही सुंदर यानी कि गोरा चिट्टा पैदा होता है। और फ्रेंड्स अब दूसरे नंबर पे बात कर लेते हैं संतरे की। फ्रेंड्स अगर आप Pregnancy में ऑरेंज खाती हो तो इससे क्या होता है फ्रेंड्स कि इससे भी आपके घर में पल रहा बेबी का रंग एकदम गोरा होता है। फ्रेंड्स ऑरेंज में विटामिन सी पाया जाता है और फ्रेंड्स ऑरेंज के विटामिन सी हमारे घर में पल रहे बेबी का रंग फेयर करने में काफ़ी हेल्पफुल साबित होता है। फ्रेंड्स ऑरेंज का सेवन करने से सिर्फ हमारे घर में पल रहे बेबी का रंग ही नहीं फेयर होता है, इनफैक्ट हमारा रंग भी फेयर होता है।
क्योंकि फ्रेंड्स विटामिन सी का काम ही होता है स्किन को फेयर करना। फ्रेंड्स Pregnancy में फल खाना प्रेग्नेंट महिला के लिए बहुत ही ज़रूरी होते हैं। फ्रेंड्स फलों में बहुत सी विटामिन्स पाए जाते हैं, जैसे कि vitamin A, vitamin B, vitamin C, vitamin E, protein, fibre, वसा, zinc, phosphorus, magnesium, sodium, carbohydrate आदि। और फ्रेंड्स इसीलिए Pregnancy में प्रेग्नेंट महिलाओं को फल खाना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स फलों में जो विटामिन्स पाए जाते हैं वो हमारे गर्भ में पल रहे बेबी को स्ट्रॉन्ग बनाने में काफ़ी हेल्पफुल साबित होता है। फ्रेंड्स Pregnancy में फल खाने से सिर्फ हमारे घर में पल रहा बेबी ही स्ट्रॉन्ग नहीं होता है, इनफैक्ट हम भी काफ़ी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होते हैं और इसीलिए फ्रेंड्स Pregnancy में फल खाना चाहिए। और फ्रेंड्स एक बात और कर लेते हैं अब कि Pregnancy में केला खाने के क्या फ़ायदे होते हैं। तो फ्रेंड्स मैं ज़्यादा कुछ तो नहीं कहूँगी कि Pregnancy में केला खाने के क्या-क्या फ़ायदे होते हैं, बट हाँ फ्रेंड्स मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि Pregnancy में केला खाने से गर्भ में पल रहा बेबी काफ़ी स्ट्रांग होता है। फ्रेंड्स अगर आप Pregnancy में केला खाती हो तो इससे आपके गर्भ में पल रहे बेबी के बोन्स स्ट्रांग बनाने में काफ़ी हेल्पफुल करता है केला। इसलिए फ्रेंड्स Pregnancy के दौरान प्रेग्नेंट महिलाओं को केला खाना काफ़ी ज़रूरी होता है। फ्रेंड्स अगर उसका बेबी स्ट्रांग हो तो एक माँ के लिए इससे बड़ी और खुशी क्या होगी, आप ही सोचिए। सो फ्रेंड्स अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लगी होगी फ्रेंड्स तो आप वीडियो को एक लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। सो फ्रेंड्स जल्द ही मिलेंगे ऐसे ही इन्फॉर्मेशन वाली एक और नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए शुक्रिया, थैंक यू।